XL6 के उपर हमारे काफी वीडियोज है Grand XL6 के उपर हमारे काफी वीडियोज है बट मेरा आप लोगों से दावा है कि ऐसी Grand XL6 ना आप लोगों ने देखी होगी और ना हमने अपग्रेड की है अभी तक We proudly launch to you, present to you the Grand XL6 with the active DRL जादव जी हमारे साथ में है, owner of the car है हम सर का welcome करते हैं, उनका धन्यवाद करते हैं तीन दिन पहले मेरे पास आए थे, काफी कुछ लगा हुआ ही था गाड़ी में बट बोले कि रोई जी आपका एक वीडियो देखके आए है इस गाड़ी को आप अपने style से बनाए बाकी क्या चीज लगानी है, क्या न लगाना है, क्या नहीं लगाना है मैं सब आपके उपर छोड़ता हूँ, यह आपकी गाड़ी है आप इसको अपने style से बनाए है, आज आए हैं गाड़ी देखी भी नहीं है हम सर को request करदे, सर आप जरह देखिए गाड़ी का लूप देश है एक बार जोरदार तालियों से, we present to you the grind XL6 of India के रहा है आप इसकैन आप करदेन झाल झाल चाहे जिन्दगी हो या चाहे गाड़ी हो ये दोनों होनी चाहिए है ग्रैंड और एक बार फिर से ग्रैंड XL6 के साथ हम आप लोगों के सामने आए हैं ये XL6 का ZETA मोडल है दोस्तों ये गाड़ी के अंदर 16 इंच के अलोई ही लग के आते हैं 17 इंच के अलोई तो हमने लगाए हैं बट आज का जो वीडियो है वो स्पेशल होने वाला है बिकाज जो लाँच है आज के प्रोड़क का is the active DRL is installed in the XL6 कार दोस्तों ये गाड़ी के अंदर जो DRLs हैं वो लगके ही आती है कंपनी से बट काफी small and short in size आती है active DRLs जो हमने लगाई है इसका look देख सकते हैं ये अलग-अलग colors में इसको हम set कर सकते हैं white color की कार पे हमने integrate की है अभी ये neon blue color में है इसके और 35 color है ये हम अंधिरा होने के बाद देखेंगे बट जो ये DRL का look है जो class है ये original headlight के अंदर हमने install की है ये गाड़ी का look देख सकते है white color की कार पे ये DRL का जो get up है हम लोग देख सकते हैं इसके bonnet पे neon rust color का graphic हमने किया है इसकी skirtings पे neon rust color का graphic हमने किया है इसके side skirtings पे neon rust color का touch हमने दिया है बट पूरी गाड़ी का जो highlighter है is the 17 inch diamond cut alloy wheels दोस्तों 16 inch के ही tire ये गाड़ी में लगके आते हैं alloy wheel लगके आते हैं वो alloy को हमने हटाया है customer ने हमको बोला है कि रोई जी आपके grand XL6 के जो videos है ये XL6 है दोस्तों artiga XL6 दोनों एक ही category की गाड़ी है बट एक ये 17 inch का alloy लगने के बाद पूरा जो look है वो fortuner के जैसा मुझे दिखता है इसका look देख सकते हैं इसके tire के ऊपर के जो ये pendles है ये black color के थे काले थे उनको भी replace करके हमने white and black two tone में हमने paint किया हुआ है look देख सकते हैं कि क्या जबरदस look मेरी गाड़ी को मिल रहा है white के उपर white के उपर black के उपर neon rust full chrome के door visor है जो left extreme corner से चालू होते हुए right extreme corner तक जाते हैं इसका भी get up हम लोग देख सकते हैं XL6 है बट XL7 का made in Indonesia का spoiler आता है जो पीछे की तरफ हमने लगाया है get up ultimate है जो पूरा धमा का है वो है infinity tail light का 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9 के 9 piece हमने change किये हैं यह lights जब on होती है तो एक beautiful introduction के साथ on होती है इसका जो welcoming है इसकी जो scanning है इसका जो look है दोस्तों तो अब जाके मेरी यह गाड़ी में tail lights भी जो आदी जलती है company लगा के ही देती है बट यह concept इतना बढ़िया है कि एक बार आपने अगर यह video देख लिया मन में इच्छा जरूर जागेगी कि XL6 हो तो grind हो पूरी गाड़ी का जो highlighter है अगर बाहर से यह rust color का touch हमने दिया है the hidden ambient light यह गाड़ी के अंदर हमने जो लगाई है यह hidden format की आती है market में जो बिक्ती है वो यहाँ पे चिपकाई जाती है यह हमने कोई चिपकाई नहीं है यह पूरी lights इस panel के उपर light throw कर रही है evening अंदेरा होने के बाद इसका look देख सकते हैं कि कितना जबरदस्त हमको उसके अंदर मिल रहा है hidden ambient light हमने लगाई है इसका भी जो color है आप अपने mobile से change कर सकते हैं इसका working operation भी हम लोग उसके अंदर देखेंगे you can just see यह मैंने red दबाया red हो गई यह मैंने blue दबाया blue हो गई green दबाया green हो गई see the look of my car यह 13-14 लाग की XL6 है दोस्तों बट अब जो look मुझे मिल रहा है वो करोड़ो रुपे की गाड़ियों वाला इसके अंदर मिल रहा है the rust color and the coffee color two-tone interior यह गाड़ी के अंदर हमने किया है seat covers हमने लगाए है जो top gear brand के आते है in the rust color floor mats हमने लगाई है जो top gear brand की आती है in the walnut color दरवाजों में leather work हमने किया है जो coffee with rust के थोड़ इसे stitching work के साथ है look देख सकते हैं इसके dashboard को हमने leather किया है in the rust color इसके steering को हमने leather किया है in the rust color rust and coffee जो music system है 7 inch की screen लगके ही आती है replace करके 10.1 inch की screen जिसमें offline map बिना internet के रस्ता दिखाने का system reverse camera की जो clarity मुझे मिल रही है totally ultimate है दोस्तो से see the fitment of the screen एक एक वीडियो जो इसके अंदर integrated आते हैं ये 4K clarity के साथ है see the clarity of the video जो में को उसके अंदर मिल रहा है इसकी जो gear knob है उसको भी हमने leather wrap किया है इसमें जो speakers है audison का premium audio upgrade हमने किया है इसका effect हम customer आने के बाद उनके साथ experience करेंगे बड़ जो आज DRL हमने लगाई है fog light भी ये गाड़ी में लगके ही आती है बड़ उसकी रोशनी बहुत कम है उस fog light को change करके awesome brand के जो projector fog light हमने लगाई है उसकी throw देख सकते है it is the ultimate light solution specially XL6 वालों के लिए XL6 वाले जो owners है चाहा के भी bulb headlight में नहीं लगा सकते है तो fog light जो ये गाड़ी के अंदर हमने लगाई है ये खाली fog light on है दोस्तों headlight हमने चालू भी नहीं की है इसकी road पे throw देख सकते हैं कि कहां तक है आप लोग फिर से देखिए fog light off fog light on it is the ultimate light solution अंदर और ये company की headlight ये मारूती वालों ने ना के बराबर light इसके अंदर दी हुई है तो fog light ऐसी है कि headlight चालू करने की भी जरूरत डियारल के जो different modes है XL6 के ओपर देख सकते हैं कि ये तो मेरी class है दोस्तों गाड़ी का जो look है मेरा दिल आज खुश हो गया कि XL6 को हमने कहां से start किया था और ये आज गाड़ी कहां तक पहुच गई है see the ultimate look ये हो गया purple neon ये हो गया blue ये हो गया red पे तो क्या इसका look आ रहा है दोस्तों this is my car दोस्तों this is my grand XL6 ये मेरे लिए गाड़ी नहीं है ये एक emotion है ये प्यार है जैसे दोनी स्टेडियम में आता है न तो ये हो जाती है वैसे अल्टी का और XL6 मेरी जान है जितना भी मैं उसके लिए करूँ वो कम हो जाता है the grand XL6 इसमें मेरे खाल से custom modes भी है जो running वाले वो भी में थोड़ा साब को हो सके तो दिखाऊंगा see the ultimate look दोस्तों जो मुझे इसके अंदर मिल रहा है जबर्दस लुक के साथ है एक बार फिर से grand XL6 के वीडियो को लाइक करिए और बहुत अच्छे customer है मतलब customer तो हर अच्छा होता है बड़ यह customer ऐसे है ना आपको दिन का इंटर्वियो देखेंगे तो दिलखुश हो है definitely इस वीडियो को लाइक करिए कमेंट करिए subscribe करिए drive safely grand XL6 जो हमने बनाई है alloy तो हमने 17 इंच के लगाए है DRL जो यह गाड़ी में launch की है music system जो इसके अंदर हमने लगाया है tail light जो पीछे की लगाई है fog light जो लगाई है fenders को white and black जो किया है orange touch जो दिया है XL6 loaded ही आती है company से पर grand XL6 की बात कुछ अलग है दोस्तो और जादो जी हमारे साथ में हैं जिनोंने हमको मौका दिया XL6 पे काम करने का हम सर को welcome करते हैं उनका शुक्रिया करते हैं आए blind trust में मेरे को गाड़ी की चाबी देखे गए एक ही चीज बोली रोई जी यह अपनी गाड़ी है आपके वीडियो देखे है इसको आप grand XL6 बनाई एक गाड़ी कैसी थी अपनी पहले और जो difference कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है आने के बाद मैं ऐसा confused था कि दो दिन में होगा की नहीं काम लेकिन उन्होंने कर दिया पड़ा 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 अपने लिए और कल लेके जा रहा हूं मैं गन पर अपके दरसें के लिए मैक विल डियारे जो भी चीज लगाई है ग इसको लाइक करिए कमेंट करिए सब्सक्राइब करिए ड्राइब सेफ़ी और देंकिया शौला